ये एक बुनियादी चीज है जो हर इंसान को जरूर करनी चाहिए थोड़ी सी दूरी होगी तो चीजों को देखने का आपका नजर्या बिलकुल बदल जाएगा अचानक मन की गतिविधी एक बड़िया मनोरंजन बन जाएगी अचानक आप पाएंगे कि आप अपने शरीर और अपने मन का इस्तेमाल किसी भी तरह कर पा रहे हैं अब वो फिर से अपना हुकम नहीं चला पाएंगे मैं मुश्किलों का इस्तेमाल अपने विकास के लिए कैसे कर सकता हूँ मुश्किलों का एक अफसर के रूप में कैसे फायदा उठाएं? जब हम मुश्किल कहते हैं, तो जीवन में सिर्फ शारिरिक मुश्किलें आ सकती हैं. मानसिक मुश्किलें आपकी वजह से आती हैं, पर शारिरिक मुश्किलें बहरी परिस्थितियों के कारण, स्थान और कई दूसरी चीजों के कारण हो सकती हैं. तो शारिरिक मुश्किलों में कुछ दर्द हो सकता है. तो शारिरिक कष्ट, शारिरिक कष्ट से गुजरने वाले लोग हमेशा मजबूत होकर उससे बहार आते हैं. क्या ऐसा है? हमेशा, आपकी ट्रेनिंग से ही पता चलता है. शायद से एक सैनिक होने की ट्रेनिंग युद्ध लडने से ज्यादा मुश्किल है. अगर जोखिम की बात न करें, अगर मुश्किलों को देखें, तो ट्रेनिंग बे-मतलब की कठिनाई लगती है. हमेशा सैनिक के मामले में भी ऐसा है और योगी के मामले में भी ऐसा ही है उन्हें सुबा चार बज़े उठकर योग करना पड़ता है मन पूछेगा बेवकूफ तुम जा क्यों गए हो सबी सो रहे हैं क्या ना योगी के लिए भी यही समस्या है मन पूछेगा बेवकूफ तुम सुबा चार बज़े क्यों उठ रहे हैं और कर क्या रहे हो सबी सो रहे हैं वो साथ बज़े उठकर कॉफी पीते हैं तुम क्या कर रहे हो पर क्योंकि आपने स्वेच्छा से अपने शरीर को उस मुश्किल में डाला है इसलिए आप ऐसी चीज़ का अनुभव कर पाते हैं जो दूसरों की पहुँच से बाहर है तो शारीरिक मुश्किल एक जबरदस संभावना है क्योंकि इनसानी शरीर की प्रकृती ऐसी है कि ये इस्तिमाल के साथ ही बैतर होती है अगर आप इसे स्वेच्छा से करते हैं तो मुश्किल में भी आनंद होगा इसे अनिच्छा से किया जाए तो ये सबसे भायानक चीज़ होगी तो सवाल सिर्फ इच्छा और अनिच्छा का है जैसा कि मैंने शुरुवात में कहा ये आपके क्षेत्र की सच्छाई का मजाग बनाने की बात नहीं है जिसे आप मुश्किल ड्यूटी समझते हैं यानि अगर सेना में किसी को सजा देनी हो तो शायद उसे 20,000 फुट की उच्छाई पर भेजा जाए लेकिन जो लोग पहाडों पर चड़ते हैं जो 20,000 फुट तक चड़ते हैं उन्हें लगता है कि वो शांदार है है ना तो फर्क क्या है फर्क सिर्फ मानसेक्ता का है कोई इसे स्वेच्छा से कर रहा है कोई दूसरा सोचता है और कि उनके साथ जबरदस्ती हो रही है बस इतना ही फर्क है देखिए यही तो जीवन है हम जहां कहीं भी है जो कुछ भी जीवन के किसी भी पल में अगर हम कोई काम अपनी इच्छा से करते हैं तो वो स्वर्क के समान है जो काम हम इच्छा से नहीं करते वो नरख है, है ना कुछ भी चाहे कुछ भी हो क्या आपको गुलाब जामुन पसंदे नहीं, नहीं मैं इन आफिसर से पूछ रहा हूँ क्या आपको गुलाब जामुन पसंदे है ना जब आप गुलाब जामुन खाना चाहते हैं और आप उसे अपनी इच्छा से उठा कर खाते हैं तो बहुत अच्छा लगता है जब आप नहीं खाना चाहते तब अगर कोई उन्हें आपके मुँ में ठूसने लगे तो भयानक होगा तो फर्क केवल इच्छा और अनिच्छा का है यही वो बुनियादी चीज है जो हर मनुष्य को करनी चाहिए अभी देखिए हम जो कुछ भी करें अगर मेरे पास कोई विकल्प होता तो मैं कुछ और करता लेकिन अभी मैं ये कर रहा हूँ मान लीजे, मैं जो कुछ भी कर रहा हूँ अगर उसे इच्छा से किया जाए तो जो चीज आपको पसंद नहीं है वो भी एक शांदार प्रक्रिया बन जाएगी अगर उसे अनिच्छा से किया जाए तो आप देखेंगे कि वो एक भयानक प्रक्रिया बन जाएगी पर जो मुझे पसंद नहीं है उसे मैं अपनी इच्छा से क्यों करूँ ठीक है, अगर आपको पीडी थोना पसंद है तो ठीक है अगर आपको पसंद नहीं आता तो कल ऐसा ना करें पर आज जब आप इसे कर रहे हैं तो इच्छा से करें अगर आप इसे स्वेच्छा से करते हैं तो वो चीज भी जो आपको लगता है कि आपको पसंद नहीं है वो भी एक बड़ी खुशी और विकास की एक प्रक्रिया बन जाएगी तो निश्चित तोर पे इसे रोकने के लिए जैसा कि मैंने कहा इशा क्रिया आप सभी को करनी चाहिए क्योंकि इससे आपको थोड़ी दूरी मिलेगी थोड़ी दूरी थोड़ी सी दूरी से चीजों को देखने का आपका नजरिया बिल्कुल बदल जाएगा ये कुछ ऐसा है आप ट्राफिक जैम देखते हैं कि आप किसी ट्राफिक जैम में हैं आप उसमें फस गए हैं सभी एक दूसरे को कोस रहे हैं गुस्सा हो रहे हैं और दिल्ली में लोग एक दूसरे को मार भी देते हैं ट्राफिक जैम में लोग एक दूसरे को मार देते हैं. मान लीजिए, आप हवाई जहाज या हेलिकॉप्टर में बैठे हैं और नीचे देखते हैं, तो ट्राफिक जैम वाकई अच्छा लगता है. क्या आपने कभी इस पर गौर किया है? वो काफी अच्छा दिखता है. सिर्फ इस लिए कि थोड़ी दूरी है. यही बात आपके शरीर और दिमाग के साथ भी है. अगर आप थोड़ी दूरी बना लें, जब मैं दूरी कहता हूँ, तो आपको यह समझना होगा कि आपका शरीर आपने इक अठा किया है, नहीं होगा, नहीं नकारात्मक होगा, बस एक अच्छा मनुरंजन होगा. यह नकारात्मक या सकारात्मक तभी होता है, जब आप इसमें फ़स जाते हैं. इससे थोड़ा बाहर जाने के बाद, अचानक आप पाते हैं, कि आप अपने शरीर और मन का उप्योग किसी भी तरीके से कर पा रहे हैं, फिर वो आप पर हुकम नहीं चलाएगा. तो शारिरिक मुश्किलों का जरूर फायदा उठाया जा सकता है, वो किसी इनसान को ताकत और खुशाली के गहरे स्तर तक ले जाने के लिए एक बड़ा अफसर हो सकता है, मानसिक कश्ट आपके अपने बनाए हुए हैं, आपको उन्हें रोकना होगा.